So what is up guys, एक DISCLAIMER ले लेते हैं पहले। आज का वीडियो थोड़ा सा आईडी भाई स्टाइल में बनाते हैं। तो क्विक वीडियो में जो है आपको अपडेट देना चाहता था। कुछ लोग इथीरियम को लेकर इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पूछ रहे थे, तो as guys disclaimer again, crypto बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, तो जो भी चीज़ें आप कर रहे हैं मार्केट में अपने रिस्क को देखकर करें एंड आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के हिसाब से करें। तो मार्केट की अगर हालत हम गाइज यहाँ पे देखें तो आप जैसे नोटिस करोगे कि बिटकॉइन, स्पेसिफिकली बिटकॉइन है अपने पास जो ठीक ठाक होल्ड कर रहा है अभी। Also has to do with कि यूएस का मार्केट जो है वो कैसा यहाँ पे अभी रुका हुआ है, अब वो एक चीज़ है। बट इथीरियम को लेके काफ़ी सारे लोग परेशान हैं, वो सोच रहे हैं कि यार क्या करें। आप में से एक भाई ने दो बार ये क्वेश्चन पूछा है कि यार मेरे पास इथीरियम जो है रैप्ड ईथर है, मैटिक के ऊपर मैं क्या करूँ वगैरह। तो यहाँ पे कॉइन गेको के जो को फाउंडर है उन्होंने कुछ टिप्स दिए हैं, ठीक है। तो उसके बाद उसके बारे में बात करेंगे, बट पहले हम क्विकली ईथर के चार्ट की बात करूँ तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे जैसे दिखा देता हूँ। करंटली जो है ओवरऑल देखो तो थोड़ा सा स्ट्रेंथ यहाँ पे दिखा रहा है, एंड ईथर के ऊपर के जो कॉइन्स है ना वो भी स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की है सिचुएशन, स्पेशली कि यहाँ पे पंप आएगा, बहुत सारे लोग जो हैं वो मार्केट से निकलने की भी कोशिश कर सकते हैं इथीरियम के इसके बाद, तो वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। नाउ अनफॉर्चुनेटली ये वॉलेटिलिटी हाई ऊपर की तरफ भी हो सकती है, गारंटी से किसी को पता नहीं है, बट मोर चांसेस अभी के लिए ऐसा बोला जा रहा है मार्केट में कि नीचे जाने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हैं। अब नीचे के लिए कौन से लेवल हैं, फोर्टीन ट्वेंटी के आसपास का लेवल है, फोर्टीन सेवेंटी फाइव के आसपास का लेवल है। ये पंद्रह सौ वाला अगर नीचे जा रहा हुआ तो पंद्रह सौ वाला तो टूट ही जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखो तो तेरह सौ डॉलर की रेंज में जो है, यहाँ पे तेरह सौ डॉलर की रेंज में लेवल आ जाएगा। मैं थोड़ा सा जूम आउट करूँगा चार्ट तो आप लोग समझ पाओगे कि ये अप्रॉक्सीमेटली ये तेरह सौ डॉलर के आसपास का एक लेवल यहाँ पे और खुल जाता है, राइट। तो ये कुछ लेवल्स हैं जिन पे आप ध्यान रख सकते हैं अभी, बिकॉज हफ्ता ही बाकी है, मोटा मोटा वैसे देखो तो आठ दिन के आसपास बाकी बनते हैं यहाँ पे। तो काफ़ी एक माहौल जो है डर का माहौल है, और क्या चल रहा है क्या बोला जा रहा है वो देख लेते हैं। So first of all guys F T X की बात करता हूँ, ठीक है। एफ टी एक्स वालों ने बोला है कि वो अपना जो ईथ का डिपॉजिट और विड्रॉल्स आर्बिट्रम, सोलाना, बी एस सी वगैरह पे मर्ज के दौरान पॉज करेंगे। तो यहाँ पे उन्होंने बोला है कि ईथ का डिपॉजिट और विड्रॉल पॉज किया जाएगा, ट्रेडिंग ओपन रहेगी, ट्रेडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट डिपॉजिट विड्रॉल पॉज किया जाएगा ताकि यहाँ पे चेन के ऊपर के जो ट्रांजैक्शंस हैं उनका यहाँ पे नाटक ना हो। तो ये एक चीज़ निकल कर आई है, एफ टी एक्स यूजर्स हैं आप में से काफ़ी, तो this is one. Second thing, अब बात करते हैं कि यहाँ पे क्या क्या सजेशन निकल कर आए हैं। नाउ ऑफ कोर्स आने वाले कुछ दिनों में और थोड़ा सा डेप्थ में रिसर्च करके कुछ कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा। बट अगर हम बात करें eth merge की, तो बॉबी ओंग जो हैं, जो कॉइन गेको के फाउंडर हैं, उन्होंने यहाँ पे कुछ चीज़ बताई है। उन्होंने एक चीज़ बोली है कि यहाँ पे बहुत सारे ईथ माइनर हैं, वो प्रूफ ऑफ वर्क बनाएंगे, नेटवर्क का एक फोक बनाएंगे, प्रूफ ऑफ वर्क फोक, ताकि वो माइनिंग कंटिन्यू कर सकें। ना उनका कहना है कि इसके अलावा ईथ होल्डर्स के पास बहुत सारी तरीके हैं इस पूरे इवेंट का यहाँ पे लुत्फ उठाने के लिए और पैसा यहाँ पे कमाने के लिए, राइट। तो उन्होंने बोला कि बहुत सारे लोगों को यहाँ पे एयर ड्रॉप्स देखने को मिल सकते हैं मार्केट में। सेकंड चीज़ उन्होंने बोली जो उन्होंने बोला कि यार होल्डर्स अगर अपना मैक्सिमम अमाउंट इस एयर ड्रॉप का जीतना चाहते हैं तो वो क्या कर सकते हैं, तो वो अपने जो ब्रिज कर सकते हैं टोकन्स को ईथ मेननेट के साथ, अपने रैप्ड ईथर को अनरैप करें, मेननेट पे लाएं और अपनी जो ईथ लिक्विडिटी है वो डीफाई प्रोटोकॉल से हटा लें। ये करने से क्या होगा, ये करने से आपका जो पूरा का, बिकॉज आपके पास ईथ बढ़ जाएगा। अगर आपके पास मेन इथीरियम टोकन ज़्यादा हैं तो आप ज़्यादा बड़े एयर ड्रॉप्स के लिए एलिजिबल हो जाओगे। दूसरी चीज़ फिर उन्होंने एक चीज़ और भी बोली कि उन्होंने बोला ये देखो कि उन्होंने बोला है कि इतने सब के बाद भी जो है मैं एलिजिबल तो होऊंगा सारे के सारे फोक टोकन। तो फोक टोकन मतलब अलग अलग जो भी प्रोजेक्ट्स वगैरह के फोक टोकन होंगे वो सारे के सारे क्लेम नहीं करेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे इनमें से स्कैम भी हो सकते हैं उनका सिग्नेचर और की लेने के लिए। इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको भी ख्याल रखना है, लालच में नहीं आना है, थोड़ा ध्यान से करना है अगर आपको कोई फोक एयर ड्रॉप वगैरह मिल रहा है। This is one. Second is उन्होंने ये भी चीज़ बताई कि बेस्ट स्ट्रैटेजी है कि इमीडिएटली बेच दो, क्योंकि सब लोग बेचने वाले होंगे तो यहाँ पे जो सेल है, जो भी आपको फोक टोकन्स का एयर ड्रॉप मिलेगा आने वाले दिनों में वो बढ़ेगा। नाउ फोक टोकन टोकन का एयर ड्रॉप का क्या मतलब, मैं एक सेकंड बता देता हूँ। जैसे आप देखो एनएफटी मार्केट प्लेस जो कि यानी कि ओपन सी जो सबसे बड़ा मार्केट प्लेस है, उन्होंने बताया कि हम फोक्ड एनएफटीज जो है सपोर्ट नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे चेन लिंक ने भी यहाँ पे बोला है, जो एक ओरेकल प्रोजेक्ट है, कि वो लोग यहाँ पे प्रूफ ऑफ वर्क के फोक जो है चेन लिंक के द्वारा सपोर्ट नहीं किए जाएंगे। अब इसका क्या मतलब है गाइस, इसमें ऐसा है कि सारे के सारे प्रूफ ऑफ वर्क प्रोजेक्ट्स के जो फोक हैं वो डायरेक्टली शायद सपोर्ट ना किए जाएं। तो अगर आपको जो एयर ड्रॉप्स मिलते हैं टोकन्स के हिसाब से आप उन्हें इमीडिएटली भेज दें, हर जगह कनेक्ट मत करें, हर एयर ड्रॉप को क्लेम करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ बड़े बड़े जो आपको देखने हैं इंपॉर्टेंट वाले हैं वो। एंड ईथ की जहाँ तक बात की जाए तो वो अभी सजेशन मुझे भी दो तीन लोगों की तरफ से यही निकल कर आया है कि अपना जो ईथ है बेसिक जो कोर ईथ है वो कोर ईथ अपने पास रखो, यानी कि जो बाकी का ये रैप्ड ईथर वगैरह है वो मत रखो। एंड यही सजेशन मुझे भी अभी जाके मिल रहा है ताकि आप दोनों की तरफ दोनों तरफ से जो है ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एलिजिबिलिटी बनी रहे। तो ये चीज़ पे ध्यान देना है। बाकी प्राइस पॉइंट का तो आपको पता ही है। तो मैं कल आप लोगों के लिए एक नया अपडेट ले आऊँगा और आने वाले कुछ दिनों में जो है हम चेन लिंक के ऊपर फंडामेंटल वीडियो बनाने वाले हैं, एज वेल एज गाइज मैं आपके साथ ये ईथ को लेके क्या स्ट्रैटेजी है पूरी वो भी शेयर करने वाला हूँ, तो उसके लिए चैनल पे आप बने रह सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक बटन ज़रूर दबा दें, नीचे आपको लाइक बटन दिख जाएगा। एज वेल एज अगर आपने चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब भी कर दें, मज़ा ही आ जाएगा। मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।